दोस्तों bigg boss सीजन 17 की बात करें तो bigg boss सीजन 17 के अभी हाल फिलहाल Babu Bhaiya जो हैं वो इमोशनल हो गए। दरअसल उन्होंने अपनी लाइफ की स्टोरी Achanak Bhayanak को बताई। अब जैसे ही उन्होंने ये बात बताई तो उनका गला भी भर आया था। हाल फिलहाल वो बाथरूम एरिया में खड़े थे और Achanak Bhayanak से बात कर रहे थे, जहां Achanak Bhayanak अपनी ही लाइफ स्टोरी, अपने स्ट्रगल्स के बारे में बता रहे थे। इस दौरान उन्होंने बताया कि यार लाइफ में मैंने भी बहुत स्ट्रगल देखा है। मेरे पिताजी एक टीचर हैं और हमारे पास बहुत ऐसा भी टाइम था कि हम बहुत ज़्यादा मतलब इतनी कमाई नहीं होती थी और मैं कुछ भी नहीं कर रहा था। मैं बाइक उठाता था और चला जाता था। लोग जो हैं बस मेरे पापा को ताने देते रहते थे कि आपका बेटा कुछ भी नहीं करता है। आज मैं कुछ कर रहा हूँ जिस वजह से यहाँ पर पहुँचा हूँ। आज सभी लोग मुझसे बात करने की कोशिश करते हैं, मेरे साथ फ़ोटो खिंचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तब मेरे पापा को सब ताने दिया करते थे। मेरे पापा टीचर थे तो सब उन्हें कहते थे कि आप तो टीचर हो, आपका बेटा ही कुछ नहीं कर रहा, आप दूसरों को क्या पढ़ाते हो, दूसरों को क्या सिखाते हो। और यही बात बोलते बोलते वो इमोशनल हो जाते हैं। Achanak Bhayanak वहाँ बैठे होते हैं, वो भी अपनी लाइफ की कहानी बताने लग जाते हैं और बताते हैं कि यार एक टाइम मेरा भी ऐसा था कि जब कोई मुझसे पूछता भी नहीं था कि तुमने खाना खाया कि नहीं खाया। अब मेरे चाचा के, फूफी के रिश्तेदार, हर कोई मुझसे बात करना चाहता है, मुझसे मिलना चाहता है। अब ऐसा हो गया है। बहरहाल ये दोनों बात कर ही रहे होते हैं और दोनों अपने इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि आज हम इस मुकाम पे पहुंचे हैं कि मैं अपने माँ बाप को कुछ ऐसा करके दिखाऊं जिससे वो बहुत प्राउड और खुश फील कर सके। यहाँ पर Babu Bhaiya ये बात कहते हैं कि देखो मैं जो भी कर रहा हूँ, मेरे को बहुत प्राउड है इस चीज़ का कि मैंने मेरे मम्मी पापा के लिए जो भी किया है सब उन्हीं के लिए किया है। बहरहाल Babu Bhaiya की बात सुन के अचानक भाई भी खुश हो जाते हैं। आपको कैसी लगी उनकी लाइफ स्टोरी, आप हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं। और भी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें चैनल Dekho Dekho को।